कि पर पर छीदिने कई शुक्ट है कि छुट सें गुच्राइब। पड़े आपका दिमाग जिस दिसा में दोड़े उसी दिसा में आपका बिजनस दोड़े और दिमाग बड़ी ताकतवर चीज़े साहब दिमाग बहुत माइंड जो है बहुत स्ट्रॉंग चीज है दिमाग खी एकलोती ऐसी चीज है जो बहुत सारी चीजों को कंट्रोल करता है तो ऐसे मैं जब मैं बात कर रहा हूँ मैं कहता हूँ कि कोई भी युद भूमी से पहले दिमाग में लड़ा जाता है कोई भी युद भूमी से पहले मनों भूमी में लड़ा जाता है यानि कि जो भी इसके बाद आप करने वाले हैं उसे पहले दिमाग में करना पड़ा जिस तरह का आपका माइंडसेट होगा उसी तरह का आपका बिजनस होगा और यहां पे इसी चीज़ का फाइदा उठाते जो प्लेयर है वो ब्रेन पे ही अटेक करेंगे आपके जितने भी कंपिटीटर जब भी आप पे अटेक करेंगे आपके ब्रेन पे अटेक करेंगे और आप जब भी अटेक करोगे सामने वाले के ब्रेन पे करोगे इसी को हम कहते हैं कांसलिंग इसी को कहते हैं one to one इसी को कह कि अपनी जो चीज़ आपके पास है उसे दूसरे को डिलीवर को अब रॉल of mind in business दिमाग का रूल क्या है दिमाग के दो फ्रेम रहते हैं एक positive और एक negative जैसे जैसे आपका दिमाग negative होगा तो negative brain जो चीज़ सबसे पहले produce करेगा वो करेगा frustration कि अग्याट आप प्राइशन को लेका चोटी से कमी को लेका चोटी सी प्रॉब्लम को क्कु सबसे पहले चीज जैसे ही आपके पास नेगटिरे आई तो जो पहली चीज प्रोड्यूस होगी वह कि फ्रस्टेशन और जब फ्रस्टेशन आएगा तो सो परसंट आप अपना नहीं दे पाएंगे इसलिए आपको वैपार में लोस होगा आप जिस इंकम में थे उस इंकम से नीच और जब लोस होता है तो अंस्टेबिलिटी आदी अंस्टेबिल दोने के बाद की प्रोड्यूस करते हैं। प्रेस्ट करता है वो एंथूसियाजम जो साता है आपके काम करने के लिए उसपा आता आता आप जैसे है पॉजिटीव हुए आप में एंथूसियाजम आएगा और जब आप अन्तुयाजम आता है तो आप उन Caterez Drug करते हैं आपका बिजिनस जो होने लग जाता है आपकी इंकम जो है बढ़ने लग जाती है क्योंकि तो ही चीज़ें आपने पॉजिटिव सोचा फिर उसमें एन्थूजियाजम प्रेड्यूस हुआ जो साया उच साया आपने उसके उपर काम किया तो आपका प्रॉफिट पनना शुरू हो गया यानि कि आपने लेना शुरू कर दिया और ग्रोथ आपको स्टेबिलिटी देती है मैं हमेशा कहता हूँ स्टेबिलिटी इस नथिं विदाउट ग्रोथ लेकिन इसका एक परामेटर है सबसे पहले आपको पॉजिटिव होना पड़ेगा एंथूजियास्टिक होना पड़ेगा तब जाके आपको ग्रोथ मिलेगा और तब आएगी स्टेबिलिटी यानि कि यह दो फ्रेम हैं आपके एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव और पूरी मार्केट में जो माइंड गेम चलता है वो इन्ही दो चीजों पर चलता है मैं फिर बोल रहा हूँ कि अब यहां से अब यह तो दो बहुत कॉमन चीज़े हैं हर आदमी से असानी से समझ सकता है नेगेटिव होगे तो रिजल्ट अच्छे नहीं आएंगे पॉजिटिव होगे तो रिजल्ट अच्छे आएंगे बहुत कॉमन सी टॉक है जिस पर मैं अभी तक आ रहा था पर गेम तो अब इसके बाद खेला जाता है कि आपको प्रड़क्त कुछ होड़ चाहिए और चेहरा कोई और होता है कि बात करें इंकॉमर्स की बात करें डिरेक्ट सेलिंग की बात करें हर जगे कस्टमर के ब्रेंड के साथ डिरेक्ट सेलर के ब्रेंड के साथ लीडर के ब्रेंड के साथ मार्केट के तरीके क्या रोज ये खेल एक दूसरे के साथ हुटा है पहली चीज जो मैं कहता हूँ positive to negative that's why competitors always attack on your brain solely कैसे अटेक करते उस पर भी मैं बात करें और कैसे कैसे आप बहुत आसानी से एक एक चीज़ को लिंक कर पाइंगे आप बहुत आसानी से एक चीज़ को recall कर पाइंगे आप बहुत आसानी से समझत पाइंगे आ रहे corrupt again और और relate करने वाले हैं क्योंकि मैं बहुत practical बातें करता हूं मैं ट्रेडिंग नहीं देता हूं मैं motivation पर बातें नहीं करता हूं और आज तक एक ही चीज़ हमारी अच्छी है that is our real education system जब हम उसके बात करते हैं तो उसकी authenticity होती है और लोगों को वो समझ में आती है और जैसे जैसे वो समझ में आती है अब वो master हो जाते हैं अब वो अपने तरीके से business को run करना शुरू कर देते हैं अब वो सही प्रैक्टिस बिजनस में डाल देते हैं और business grow होना शुरू हो जाता और stability आ जाते हैं हमारे बहुत सारे leaders ने साड़े चार साल में बहुत कुछ किया है उस पर ब जाने की कोशिश करते हैं दो अलग-अलग company के leader जब बैठते हैं तो अलग-अलग company के इंप्लॉई तब बैठते हैं तो उनके बीच में तो ही होती है एक उसे वो जो positive है सामने वाला उसे negative करना चाहता है और दूसरा जो है जो negative बता रहा है सामने वाले के बारे में सामने व यानि कि मैं किसी के पास जाऊंगा तो मैं उसे positive करना चाहूंगा so that वो मिरे साथ काम करे और वो जब मिरे साथ पैठेगा तो वो मुझे negative करना चाहेगा ताकि मैं यहाँ से छोड़ के उसके साथ यही लडाई है पूरी industry की यही लडाई है और इसे जो जीतना सीख गया वो खेल बदल देता है वो बदल देता है पॉजिटिव टू नेगटिव करने की जो लडाई है आप बहुत असानी से इसे समझ लेंगे क्योंकि मैं विद एक्जामपल से आने वाला सबसे पहला स्टेप किसी कोई आदमी पॉजिटिव है उसको नेगटिव कर तो सबसे पहला स्टेप कंफ्यूजन पैदा कर दो कंफ्यूजन पैदा कर दो आकड़ों पर बात मत करो सचाई पर बात मत करो कंफ्यूजन पैदा कर दो और कंफ्यूजन कैसे पैदा होते हैं साथ लो बीवी है लो बीवी है प्याउट फूर लीडर्स है अरे भाईया बीवी लो है तो परसंटेज ओफ डिस्टिबूशन हाई है 77.5% प्लस में 12% क्रोना रिलीफ फंड यह डिस्टिबूशन है जिन कंपनी के बीवी हाई है उनका डिस्टिबूशन आपको मिलेगा 45%, 50%, 55%, 60%, 62%, 65% बीवी हाई है तो distribution कम है distribution हाई है तो बीवी कम है कान इधर से पकड़ो या इधर से बात महीं आएगी लेकिन सबसे पहले चीज authentic, confusion पैदा कर दो low BV है, low BV low BV है, confusion अभी मैं confusion पर बात करूँगा business volume बहुत कम है सरफ leaders का payout बनता है नीचे वाले के लिए कुछ नहीं है अब इसका जवाब में दूँगा यह confusion पैदा करने के तरीके यह पहला step है जो positive आदमी को negative की तरफ लेके जाएगा और जब आप negative हो जाओगे तो क्या होगा सबसे पहली चीज फस्टेशन आएगी दूसरी चीज बिसनस लोस होगा तीसरी चीज सेबलिटी जाएगा तो इसके लिए वो क्या हथियार अपनाते हैं आपके उपर जो पहला धनुस से बान छोड़ा जाता है वो छोड़ा जाता है confusion का देखा ना माभार देखियो रामायन देखियो एक धनुस इदर से जाता था एक धनुस उदर से जाता था जिसका ए चलते हैं एक मिटिंग में तो इदर वाले ने एक थोड़ा हमारी तरफ को तीर क्या है लो बिजनस वोल्यूम है लीडर के लिए प्याउट है confusion पैदा पहला तीर क्या है confusion पैदा इसका जब हम जवाब देंगे तो मजाने बादें क्योंकि एक ही सीज के लिए हम जाने जाते वह जवाब बहुत सीख देते हैं राइट पहले तीर क्या है confusion जब confusion का तीर अपना दो चार पांच साथ परसंट काम कर देता है तो दूसरा तीर पॉजिटिव आदमी को नेगेटिव करने के लिए मित भरम भरमित कर दो भरम फैलाएगा भरम कैसे फैलाए जाएगा जूट भरम भरम तो जूट पे चलता है अरे टीवी सी डारेक्ट सेलिंग में थोड़ी होती है वर्ल्ड की नमबर वन कंपनी भले ही देती हो पर ये लोग फिर भी यही बोलेंगे डारेक्ट सेलिंग में टीवी सी थोड़ी होती है ये तो ट्रेडिशनल लोगों का काम है यही पै लेकिन नहीं साथ वो एक्सेट हो गया क्योंकि वो पुराना मोडल हो गया यह नया मोडल इसको एक्सेट करने में टाइम लगेगा वर्ड की नंबर वन कंपनी डारेक्ट से लिंग किसे कर रही है लेकिन आप करोगे तो नित प्राइब बहुत पता नहीं क्या क्या बोला है इसलिए मित तो बनता है अब उसके बाद क्या आगा ट्रैडिशनल की तरफ जाएंगे यह लोग तो सुट ब्लीस खोलने आउटलेट खोलेंगे डारेक्ट कस्टमर को देंगे MRP पे बेचेंगे यह मित फैलाई जाएंगी फिर लीडर्स की इनको क्या जूरूट है एक दिन यह बोलेंगे हम तो ट्रैडिशनल हो जाएंगे यह यह मित फैलाई जाएंगे यह भरम फैलाई जाएंगे क्योंकि साब कंफ्यूज आपने थोड़ा सा काम कर लिया कंफ्यू यह हमारे नहीं किसी के भी खिलाफ जब आप भी करते हो तो आप भी ऐसे ही करते होगे किसी के साथ मुझे लगता यह उत्थश पैटरन है ये कोई भी कितना भी समझा ले वो इस चाल से उन्हें पता है कंपबी भी ट्रडिशनल कंपणी नहीं हुखर उन्हें मालूँ है इनका इतबी ही प्रोड़क्ट बगार पीवी-वी के बिकने वाला नही कितने आपके उपर अटेक होते हैं कितने फेज में होता है उसे जो जहल गया वो बुलेट प्रूफ है वो योधा है वो जीते गा उसको कोई नहीं रोप सकता है पहला कंफ्यूजर लो बीवी है यह है लीडर्स के लिए प्लान है नीचे वालों के लिए कुछ नहीं हो उपर लिए सब कुछ है यह यह होता है कंफ्यूजर दूसरा स्टेप टीवी सी ले आए टेलिवीजन पर आ रही है तुम्हारी क्या जूरूर्ट रहेगी यह करेंगे वो करेंगे यह क्या है भरम मित जूट जो कभी सच होने वाला ही नहीं है लेकिन पैलाया जाएगा तीसरी ची इसका यह ज़्यक्त है इसका ब्राबर के रिट का इसका प्लान ऐसा है उसका गया इसा कि आप अपनी फोकस को हिलाके दाएं पाएं देखना शुरू पर तीसरा जो तरीका है अब देखना कमाल की बात कितनी शातिरता के साथ कितने तरीके से चीजों को डिस्टर्ब किया ज कि ऑपना बिजनस में हर आदमी को अपना बिजनस मनाना है और जब सब लगता है तो सबसे पहले कंफियूजन अपना काम कर लेती है तो दूसरी जी जाते है जिसे हम कहते है मिद भरंट जूट है हिना इन्म簡श कर एड यह उयर्म कर रही है कंपनी आप आप खरी तोड़ दिया जाता है वह ह Lewis है साब बहुत कमाल का हतोड़ा है साब उस हतोड़े की खासियत है साब उसे कहते हैं सेलेक्शन भाई साब कुछ देख लो आप बहुत कमाल के लीडर हो मैं भी कुछ देख रहा हूं वो दूसरी कंपनी का होगा आप दूसरी कंपनी के होंगे वो कुछ प्लाइन कर रहा होगा कुछ और कंपनी का लीडर चोड़ रहा है वह आपको कुछ नहीं मानता है वह यह मानता है कि यह मेरे नीचे आ जाए तो मेरा कान चल जाए वह करता है कि भाई साब मैं भी सोच रहा हूं कुछ मिल जुल के देख लेते हैं राइट स्टेप समझ में हैं कंफ्यूजल पहला दूसरा मित क्योंकि इन दो चीजों से आप जो कर रहे हो जो अच्छा कर रहे हो जो ग्रो कर रहे हो उससे आपका भरोसा अड़क मखा है आप पॉजिटिव थे लेकिन सहाज सहाज करके वह आपको कंफ्यूज करके भरम में डालके डाइवर्ट करके आपके फोकस को खतम कराके आपको कुछ और सोचने पर मजबूर कर देता है लोग बोलते हैं इसे तोड़ना इसे बोला जाता है तोड़ना बहुत सारे लीडर मोलेंगे आपको मर्केट में अपन तो फटाक से लीडर तो करो तीसरा डाइवर्ट करो चोथा उसे कुछ और ऑप्शन दे दो इस और इसी पे चलता है फाइंड संथिंग बेटर फो यू नेगेटिव तो पॉजिटिव एक तरीका था स्टेप से की पोजिटिव आदमी को नेगेटिव कैसे किया जाए पहले कंफ्यूजन पैदा करो परिंडा भार्म में डालो फिर उसको डाइवर्ट करो फिर उसे सेलेक्षन पे लें चार स्टेप हैं किसी भी आदमी को नेगेटिव करने के पॉजिटिव क्यों नहों जब लगातार यह चीज की जाएगे तो उसे नेगेटिव किया जा सकता है मेरा यह मानना है क्योंकि यह जो चार्ज स्टेप है यह बहुत टेस्टेट अन्पूवन है मेरे किस बाइस साल वह सरे लोग बोलेगे तोड़ देतां वह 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 इस गेम क अब लड़ाई किया वह आपको नेगेटिव करना चाहिए आपको करना क्या आपको उसको पॉजिटिव करना है जो आपको नेगेटिव करने आथा अगर आपने उसको पॉजिटिव कर लिया तो आपका बिजनस हो गया आपको ग्रोथ मिलेगी आपका इंकम बढ़ेगा की आत्रा है जब दो लोग टेबल पर बैठते हैं तो यहीं लड़ाई चलती है एक पॉजिटिव आदनी को नेगेटिव करने के लिए होता है और दूसरा जो पॉजिटिव उल्रेडी बैठा है वो नेगेटिव को पॉजिटिव करने आया राइट अब दूसरी जर्नी नेग आप में जो आप में उत्सा देखने लायक होता है और उससे जो आप काम करते हो उसमें ग्रोव अथा लिए क्योंकि जितने जो उत्सा के साथ आप काम करोगे उतना आप तो उसका आउट्पूट मिलेगा राइट नम्बर वान कॉन्फिदेंस जब वह आपके पास पहली हर एक चीज़ते काट है कंफिजन की काट के है कंफिदेंस जब वह आपको बोल रहा है किसाब लो भीवी है तो पहला सवाल लो भीवी है लेकिन हाई प्याउट डिस्टिब्यूशन है आप जिस कंपनी में है क्या वो कंपनी से बीजनस पोल्यों का 77.5 प्लस में 12 क्रोना रिल सब्सक्राइब करना है तो जो कंफिदेंस या थो आपके पास सब्सक्राइब करना है तो जो जो कंफिदेंस पहलाने आए उसे confidence देना है लो भीवी है लेकिन high distribution है high payouts है और आज साड़े-4 साल में जो payout हमारे leaders के बन रहे हैं किसी भी एक company के वो payouts बनते हो तो हमें दिखाए जब आप ना मिलेगा साड़े-4 साल पुरानी 5 साल पुरानी 6 साल पुरानी company में उसका जवाब ना मिले यानि कि आपने साड़े-4 साल में किसी भी company का सबसे अच्छा payout लिया है लो भीवी थे तो कैसे है high sale क्योंकि sale जारा थी और दूसरी चीज कस्टमर oriented product तीसरी चीज उसकी packing उसकी quality उसकी pricing तीनों affordable थी कस्टमर तक पहुचने वाले थी और चोथी चीज हमारा distribution system हमारा प्लान बिजनस प्लान इतना अच्छा था कि उसमें percentage उस तरीके से बाटा गया था कि लीडर का प्याउट बने अब दूसरी चीज क्या बोलेंगे लीडर के लिए ही प्याउट है 77.5% में से 50-50,000 एक लाख बिजनस वोलियूम जो करता है एक लाख बिजनस वोलियूम जो करता है 30% उसी में जाता है परसेंट 40-15,000 परसेंट 55% उसके बाद अगला साढ़े साथ परसेंट उसी पर जा रहा है 62.5% और उससे अगला 5% किस पर जा रहा है 67.5% और 10% फ्लेक्सिब बोनस उसी एक लाख बिजनस वोलियूम पे 77.5% सब्सक्राइब करने वाले लोगों को मिल रहा है इससे ज्यादा परसेंटेज आज तक किसी ने बहुतम में नहीं बाट लेकिन साथ अगर आपको नॉलेज नहीं है तो सामने वाला तो अटेक करेगा आपको कॉन्फिटेंस ही नहीं है सामने वाला तो कन्फिउस करेगा लेकिन जब आपके पास जवाब है और आप उससे पूछो एक लाख बिजनस पोलियूम में आपकी कंपनी कितने प्लान की कंडिशन्स बताओ फर्स्ट पर्चेस कंपल्सरी मिलेगी हमारी कंपनी में नहीं है और कमाल की बात बता रहा हूं इतने से जुड़ो गे तो वह आमारी कंपनी में नहीं है और इससे भी बड़ी बात जिससे confidence आता है direct selling में साड़े चार साल में जिस company ने सिधान्त नहीं छोड़े जिस company ने समझोता नहीं किया सिधान्त से लूपर जाए नीचे जाए कभी उसकी तरफ नहीं देखा लगातार grow किया जहां से शुरू है तो कहीं कहीं बहतर लेवल पर चले गए ना business बड़ा हुआ तब घमंड में आये और ना जब business कम था तब कभी मायूस हुए सिधान्तों के साथ ethics के साथ लोगों के carrier के साथ खिलवार नहीं करने वाली company में काम करना अपने आपने confidence सबसे बड़ा confidence कि आपके ऊपर किसी को नहीं बढ़ा जागा सबसे बड़ा confidence आपकी टीम को तोड़के कहीं और नहीं लगा जागा सबसे बड़ा confidence रोज प्लान नहीं बदल रहे हैं दुनिया भर की company है साल में 10 प्लान दो साल में 15 प्लान 20 साल में पता नहीं कितने plan वही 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 आपकी जीत है आपकी company जब जब तकलीफ आती है लोगों पे आपकी company अपने profits को sacrifice करके अपने leaders को income देती है चाहे पीछे जब lockdown लगा था तब की आप बात करें चाहे तूर जो foreign tours थे उनके बदले में लोगों के account में उसका पैसा देना हुआ चाहे advance payout देना हुआ चाहे mask free देना हुआ चाहे आपका sanitizer free देना हुआ चाहे आपका बाकी कीसी भी चीज़ को आप देखोगे चाहे 10% krona relief fund देना हुआ चाहे अब 12% krona relief fund देना हुआ यह intention इंचन दिखाता है आपकी management की intention क्या है और जहां पर इस बहुत strong है जहां पर इंसानियत बहुत अच्छी है जहां पर नियत बहुत अच्छी है वहां पर confidence अपने आप आता है और यह जो confidence है यहार confusion को किल कर देते हैं कोई confusion जब आप confident है आपका सामने टिक नहीं सकती किसी माई के लाल में हिम्मत नहीं है आपके दिमाग में virus डाल दे आप अगर confidence है confusion रूपी virus उनी के दिमाग में जाता है जो अपनी चीजों को समझते नहीं है जब आप अपने plan को समझोगे जब आप अपने product को समझोगे packaging को समझोगे quality को समझोगे price को समझोगे system को समझोगे company को समझोगे से धानतो को समझोगे उसकी intention को समझोगे दुनिया में कोई माई का लाल ऐसा नहीं है जो आपकी table पर बैठ के इस confidence को आपसे ले के नहीं जाए और जो आपके confidence को ले के जाएगा वो आपके साथ काम है यानि कि we have to be confident enough so that we can attract any person हमें इतना confidence होना चाहिए कि कोई दूसरा हमें देख के attract हो कि यार ऐसा बनना है मुझे भी confident बनना है मुझे भी सही business करना है मुझे भी सही लोगों के साथ business करना है मुझे भी सही उत्पात का business करना है मुझे भी सही quality के product बेचने है मुझे भी सही price पे product बेचने मुझे भी industry के सबसे बढ़िया brand value रखने वाले product बेचने है और मुझे भी ऐसे लोगों के साथ काम करना है जहां पर हमारे साथ कल कोई विश्वास घातना है मुझे भी ऐसी कंपनी में काम करना है जो बिजनस देखके रंग नहीं बदलती जो रोज प्लान नहीं बदलती यहां से यह confidence जो आपके साथ बैठेगा लेके जाएगा आपके business में growth आना शुरू हो जाओगे सामने वाला negative करने आया था आपने उनसे ही positive कर दिया जीतना शुरू हो जाओगे the choice is yours पहला step क्या है confusion को किस से काटा जाता है जब उसने confusion का तीर चला तो इधर से confidence का तीर चलेगा खटा खताम खेल जीत गए आप क्योंकि confidence के आगे कोई confusion कभी नहीं टिकती लिख लो यह बाद नमबर टू टू जूट कितनी बड़ी क्यो ना हो उसकी उमर लंबी नहीं होती है मित कोई कुछ ना भी पहलाए जूट के आगे जब भी सच्चा ही खड़ी हो जाएगी जूट बहार हो जाएगी यानि कि जब कोई आपको भर्मित करना चाहता है उसके सामने सच्चे आकड़े रह उसे को क्या भईया कैसे भर्मित करना था टीवी सी ट्रेडिशनल में होती है वर्ल की नंबर वण कंपनी टीवी सी करती है डैरेट सिल को इंडिया की भी कुछ इतनी brand value बनती चली जाएगी लोग जब आपकी company को अच्छी company, बड़ी company, established company, stable company मानना शुरू कर देंगे आपकी तरफ आना शुरू है जब आपकी company को लोग जानना शुरू कर देंगे आपकी तरफ आना शुरू है यानि कि DVC इसलिए की जाती है कि लोग चाहे वो ग्रहक के तोर पर, चाहे वो विक्रेता के तोर पर, ग्रहक और विक्रेता, उर विक्रेता दोनों आपकी company को अच्छी category में गणने और जब धिटी असे मोका मिले, वो आपके साथ काम करने के बारे में सुच आप से उत्पाद खरीदने के बारे में सुच है या आपके साथ मिल को उत कि महीन में शुरु करने वाले कुछ अच्छ है नियूफ चैनल से हम लोग शुरु करने वाले और स्विट ब्लिस की एड आने वाली है यह अलग तरीके से आने वाली आॉट्लेट आने वालें लोग कोलेंगे यह तो retail company तो कंपनी का एक वो है direct seller के थूर वेचना क्या वो कभी जीवन में कभी जीवन में traditional हो सकती है लेकिन साथ नहीं यह पड़ा मित का खेल है एक पिता और एक पुत्तर एक बार घोड़ा खरीदने गए उन्होंने एक घोड़ा खरीदा और पिता अपने पुत्तर को बोला कि बेटा जा गोड़े है तो गोड़ा लेकर निकला जैसे वह अपने गाउं की सीमा के अंदर एंटर हुआ उसे एक इंसान मिला इस इंसान ने उसे पहला सवाल किया भाई इस कुट्टे को कहां से लिए था खोड़ा लेकिन बोला क्या इस कुट्टे को कहां से लिए लड़का ठोड़ोस आगे निकला आपने अगे कुछ अगे कोफ सब्सक्ताने चुटा कुछ गोड़ा ने तेरा थिमाग मेरा निट सब्सक्या सब्सक्राइब कि अगला भुला अरे घुट्टे को कहां टेला रहा है कांसे कांजा लड़का कंफिऊज कि यार घुड़े को बता है एक दो तीन चार पांच लोगों रहे से मिले लड़का प्रेशा, लड़का उसे कुट्टा मान चुका, लड़के को लगा कि कुट्टा ही लेया, चरसाथ कुछ धोखा हो गया, गडबड हो, उसमें वो कुट्टा एक पेड के बास छोड़ दिया, जो लोग उसे प्रेशान कर रहे थे उस घोड़े को पिछे से आके ले कुछ समय के बाद उसका पिता पहुंचा और उसके पिता ने उससे कहा कि भी घोड़ा कहा है बोला बाउजी वह तो हमारे साथ दोखा उगया वो घोड़ा नहीं था अब गदह किस ने कहा पिता की बात थी अब गदह किस ने कहा है वोला इतने लोग मिले सब ने कहा उंपनद हिय तुझे ठग ले गए तिरक को कंफ्यूस कर दिया तिरको भर्मित कर दिया कि डाइवर्ट कर दिया कि तिर्या दिमाग चलना बंद हो गया जो बार-बार बोल रहे तुझे लगा यह सच गदे ठाग होते हैं कि प्रेशाद कभी-कभी ऐसा भी होता है घोड़ा भी कुट्ता लगने लगा यह ठगों की खासियत है कि आपकी सबसे बड़ी एडवांचिस को आप ही कि खिलाफ यूज करने की कोशिश आपके घोड़े को कुट्ता बता है आप जो एडवर्टीजमेंट कर रहे हो उसका जो आपको बेनिफिट मिलने वाला है उससे उन्हें मालूम है अगर यह बेनिफिट इनको मिल गया जैसे इनकी एड़ चल रही है यह ठीके रहे गई यह कॉंफिडेंट रहे कस्टमर्स इनके साथ जुड़ना शुरू हो जाएंगे तो तुम्हें कस्टमर कहां से मिलेंगे क्योंकि साब कुछ भी कहो चाहे आप ट्रे सेलिंग स्किल्स के दम पे छीन लेते हैं लेकिन सेलिंग स्किल्स के साथ अगर ब्रेंट वेल्यू मिल जाए तो यह एक ऐसा रेर कॉंबो है जो इतिहास बना देगा उन्हें मालूम है इसलिए वो घोड़े को कुट्ता बनाने लगे हुए हैं और समझदार लोग इसका बढ़ी हो जाएगी जिसे पता है तिरा बिजनस बढ़ा हो जाएगा जिसे पता है तिरी इंकम बढ़ी हो जाएगी उसके घोड़े को कुट्ता कोई नहीं बता सकता क्योंकि जब भी मित के आगे टुत को ले आओगे मित हार जाएगा जूट लाई के आगे टुत को ले तरफ सब्सक्राइए है मुएं इन्डियान डारेट्ट सेलिक कम्पणी है एक मार्केट पफ इन्डियन डारेक्ट सेलिंग के पास ले के लड़ाई लढ़ी है और वही कि कि डीशनल मार्केट की कंपनियों के पिसक फटी extent कुम्पणीयों के शस 화 और जसकी सचा है उसके आगे नहीं вик prose नहीं कुछ के जीपना उसने किया और तेस्रा है ऊचरा कि डायवर्ट कि जब यहावर होगे तो स्टेबलिटी होडों अन्स्टेबल हो जाओ ऑगा अज़िए कु अयह सब बाते क्यों सिस्ट्रम इस मिशन्यों चोपी वैंक और युर सीनियर। एक तरफ देखना है, that is my goal, मेरा goal क्या है, क्योंकि जो लोग focus नहीं होते, सहाब अरजुन में और बाकी के योधाओं में सरफ एक ही अंतर था, उनको भी तीर चलाने आते थे, इनको भी तीर चलाना आता था, उनको भी भाले चलाने आते होंगे, भाले इनको भी चलाने आते लेकिन एक अंतर था, वो जब मचली की आँख में तीर मारा था, तब भी दिखा था, और जब वो चिडियां की आँख देखी दी, द्रोनाचारिया जब शिक्षा दे रहते तब भी दिखा था, वो था कि अरजुन focus था, बड़े योधा बनने के लिए focus होना बहुत जरूर यह, यानि की जो आपका लक्ष है वो दिखाई देना चीए, चिडियां की आँख के लावा कुछ नहीं दिखेगा, मचली की आँख के लावा कुछ नहीं दिखेगा, बाकी को सब कुछ दिखता है, मचली की आँख भी दिखती है और बाकी सब कुछ भी दिखता है, लेकिन अपने बिजनस प्लाइंपे अपने प्रड़क पे अपने सिस्टेम पर अपनी कंपणी पर अको उसकी सेल को उसके को पर विद्त होने की बाइद मैं तो हमें जासकती टोब 65 आप जब बलर्ड के साथ एक अछी पिक नहीं की चीजा सकते हैं तो आपको क्या लगता है। कीरियर बनाने के लिए फोकस होना बहुत जरूरी है और जिस दिन आस फोकस्ट हो गई आपका बिजनस ब्रो करना शुरू करने तो और जिस दिन लोगों को लगा कि आप कुछ नहीं सुनोगे तो यकीन मानना उस दिन से वो आपको डाइवर्ट करना भी बन कर देते हैं उनकी हिम्मत नहीं होती हो आपको प्लान दिखा दें उनकी हिम्मत नहीं होती है आपको वर्ट सेफ कर दें उनकी हिम्मत नहीं होती हो नहीं यह लगेगा कि इसके पास चला गया ना तो यह तुझे जोड़ देगा उस संप्ली में और जब तक आपका यह मुकाम नहीं मनेगा जब तक लोगों को mentally ये विश्वास नहीं होगा कि इसके पास चले गए तो ये तुम्हें अपने सिस्टम में जोड़ देगा तब तक you are not eligible to be successful जो लोग आपको negative करने आए हैं उनको positive कर डालोगे तो business हो जाए यही एकलोता मंतर है जो आपको कामियाब करते है यही एकलोता मंतर है जो आपको कामियाब करते हैं और साब जब आपको confidence होता है जब आपको truth पता है जब आपको focus समझ में आता है कि focus करने के फाइदे क्या है तो सरफ एक काम बसता है that is massive action कोई meeting नहीं छोड़नी कोई training नहीं छोड़ना अपने कोई मुका नहीं छोड़ना जहां हम product लोगों तक पहुचा नहीं सकते whatsapp की dp पे instagram पे facebook पे ऐसे समय में आपके products आप मैं हमेशा massive action इसे कहता हूँ company नहीं कोई offer उतारा तो वो नीचे तक अपनी team में जाना चीए ताकि उस offer का फाइदा maximum अपने team के लोग उठाएं और उससे business growth company ने कोई चीज अनाउंस की तो उसको qualify करना है 12% corona relief fund तो वो corona relief fund जब qualify करोगे इस महीने और अगले महीने आपके payout में वो आंतर दिखेगा और आप बोलोगे कि हमारी company ने इस महीने corona relief fund के नाम पे इतना रुपया हमारे को दिया वो difference बाकी की companyों में दिखेगा वो आपको दिखेगा वो आपकी company के intention आपकी income की रूप में दिखेगी कि आपकी company आपको क्या देना चाहिए 12% 12% it's not a small amount it's not a small percentage बगेर intention के दिया ही नहीं जा सकता जब हमने advance payout देने के बात की तब भी लोग यही बोलते थे और बोल दिया देंगे कैसा या जब हमने टूर के बदले में पैसा देने के बात की तब भी ऐसा ही बोलते थे मैं क्यों मोल रहा हूं focus focus होने के लिए जरूर बनाए प्रड़क्टेंज बनाए क्वालिटी बनाए पैकेजिंग बनाए जिस प्राइस पर आपकी कंपनी लेके आए वो अपने आप में काफी है वो confidence देने के लिए कि अगले साड़े चार साल में हम क्या कर देंगे वो बगैर plan change की लोगों के प्याउट लाखों में गए आज भी लाखों में आते हैं और कल करोडों में आएंगे ये confidence देता है कि हमारी company का विजन आने वाले समय में जो जो प्रड़क्ट हम लाके आने वाले हैं और वो प्रड़क्ट revolutionary होने वाले हैं ये confidence देता है जब इतनी बड़ी-बड़ी चीज़ें कर दी अगले महीने जब जब हम e-commerce launch करेंगे जब हम delivery पर काम कर रहे हैं उसको launch करेंगे तो सोचिए ये business कहां जाने वाला है सोचिए आपके growth कितना मिलने वाली है यानि कि आपको तीन चीज़ें चीज़ें negative to positive journey कराना सीखना पड़ेगा लोग उनको जो लोग negative है उनको positive करके अपने साथ लाना प अब मैं हमेशा कहता हूं massive action हमेशा involved रहना अपनी company के promotion में involved रहना प्रणिंग के लिए तैयार रहना अपनी team को training देना sale पे काम करना अपनी हर उस चीज़ पे काम करना जिससे आप एक बहतर sale कर सकते हो जिससे आप बहतर है business बिल्ड कर सकते हो बहतर income ले सकते हो उसके लिए तैयार रहना यह massive action में आता है रोज की दोज अपने लिए अपनी team के लिए अपने लोगों के लिए अपनी company के लिए काम करना आपको कोई इग्नोरी नहीं कर सकते हैं आपकी जो respect होगी company के अंदर अपनी team के अंदर अपने downline के अंदर अपने गुणकि हर आदमी पॉजिटीव के पास रहां है कि लेकिन जो लोग बिसनस पॉजिटीव पॉजिटीव भी पॉजिटिव लोग उन्हें बहुत पौसंद करते हैं तो बहुँआ इंपॉर्टेंट चीज बोल रहे हैं दोनु यह काम करती है नेगेटिव से पॉजटिव करने वाली ट्रिक भी काम करती है और पॉजटिव से पॉजटिव से नेगेटिव करने तो क्या करना है कन्फूजन दूसरी चीजी पहली चीज़ क्या क्या confusion दूसरी चीज क्या मित तीसरी चीज क्या डाइवर्जन चोथी चीज क्या अंस्टेपलेटी मतलब सेलेक्शन डाइवर्ट करके सेलेक्शन की तरफ लेके जाए यह चार स्टेप अगर किसी को आप पॉजिटिव से नेगेटिव करना चाहते हो तो पहले कन्फिजन फिर मित फिर उसके बाद डाइवर्जन और देन सेलेक्शन और ऐसे ही अगर आप नेगेटिव से किसी को पॉजिटिव लेके जाना चाहते हो तो पहले कोणिडेंस कर्दी Birmingham करते हैं फिर प् करते हैं और दूसरा लोगं को पोजिटिव करता है सही रस्त दिखाता है शॉप पिलेके चलता और जोड़ता है तो तोड़ने से जोड़ने वाला कल भी बड़ा था आज भी बड़ा है और कल भी बड़ा होगा यही मेरवान में है दोनों ही चीज़ें काम करते हैं हागी जब आप पॉजटिव की जरनी करोगे तो आप ज़नी करोंगे तो ही आप सकस्स मिलेगी क्योंकि जब आप नेगटिव से पॉजटिव होते हो तो आपको enthusiasm मिलता है, फिर आपको growth मिलती है, result मिलते है, काम करने का दिल करता है, success मिलती है, business मिलता है, success मिलता है, negative to positive सोचोगे तो ये चीज़े मिलता है, और positive to negative सोचोगे, frustration मिलेगा, business failure मिलेगा, diversion मिलेगा, और कुछ ने कुछ और life में करना पड़ेगा, you have to choose something to do, कुछ और करना पड़ेगा, कुछ और सोचना पड़ेगा, negative से positive की journey कामियाबी तरफ लेके जाती है, positive से negative की journey बाहर का रस्ता दिखाती है, बिजनस से आओ, डमरू, अब यह आप पे depend करता है, कि आप कौनसी जरहनी पे करना चाहते है, negative to positive और positive to negative, यानि कि मैं तो फर्रेकी लाइन बोलूँगा, don't be a rat of any scientist, किसी विज्यानिक का चुहा मत बने, कि वह आप पे experiment करें, बलकि अपने विचारों के scientist बने, be a scientist of your own thoughts, किसी दूसरे का चुहा बनने से ज़्याद आच्छा है आपने विचारों का मैं scientist बने, आपको वो समझ में आना चाहिए, कोई आपको खेल जाए, कोई आपको डमरू बना जाए, कोई आपको positive थे negative कर जाए, कोई आपको उस दिशा में ले जाए, जहां आपने ही जाना चाहते, कोई आपकी stability को kill कर दे, यह एक रस्त है, और एक दूसरा भटके हुए आदमी को, negative आदमी को, आप positive बना के और उसे successful करते, दोनों में से respect किसमें जाए, जहां आप किसी को positive करते हैं, जहां आप किसी को successful करते हैं, जहां आप किसी में positive vibes लेके आए, life में positivity का अपना एक important role है, be a good leader, be a classic leader, be a enthusiastic leader, मैं यहीं मानता हूँ कि, आम सब में बराबर का caliber है, हम सब के पास दो हाथ, दो आखें, उतनी दाथ होंगे, उतनी नाख होंगी, उतनी कान होंगी, वह एक ही दिल होगा, दो ही लंग्स होंगे, kidney, kidney, liver, weaver, सब बराबर है, लेकिन साफ फरक है, तो यहां का, business में, सबसे बड़ा role play करता है, आपका mindset, business में सबसे बड़ी एहमियत रखता है, कि इस तरीके से आप जाते हैं, जब आप अपने confidence को लेके जाते हैं, जब आप trust को लेके जाते हैं, जब आप focus होके काम करते हैं, और massively काम करते हैं, massive action के साथ काम करते हैं, तो success कभी दूर नहीं होती है, और यकीन मानना, साड़े चार साल में आपकी company ने जो किया है, वो सिरफ इसलिए कर पाई है, क्योंकि आपकी company को confidence था, truth, सच्चाई, trust, नियत अच्छी थी उसको लेके चली, उपर वाला भी तभी रहम करता है, जब आपकी इबादत में कुछ सच्चाई होती है, जब आपकी दुआओं में कुछ सच्चाई होती है, तभी वो दुआएं फलती हैं, यानिकी, आपके बस confidence था, सच्चाई थी, वेरहाउसे, प्रॉक्ट, ट्वालिटी, पैकेजिंग, प्रैसिंग, ब्रैंडिंग, सब कुछ हुआ, टीवी पे आड चली, जो कि लगभग साड़े चाट साल में एक impossible काम लगता था, और अब e-commerce, हॉम डिलिवरी, वेबसाइट, ये काम बचे हैं, क्योंकि ना तो हमारे बराबर की क्यूलिटी, ना हमारे बराबर की पैकेजिंग, ना हमारे जैसा प्लान, ना हमारे जैसी कंडिशन फ्री, ना हमारे जैसी नियत, ना हमारे जैसे सितान, बहुत कम कंपनियों में देखने को हम बिलेंगे, जहां हमारे जैसे पैकेजिंग और क्यालेटी होगी वहां हमारे जैसे प्राइस नहीं होगा जहां हमारे जैसे प्राइस होगा तो हमारे जैसे क्यालेटी और पैकेजिंग नहीं होगी जहां हमारे जैसे नियत होगी वहां कंडिशन्स दुनिया भरके होगी और जहां कंडिश में जितते हो अच्छे विर हाउसे में जितते हो छोटे-छोटे काम बचे हैं बाइएंड आफ़र हम डिलिवरी एकॉमर्स स्विट ब्लिस के रिटेल आउटलिट एक खुब सुरच सी वेबसाइट यह अगले कुछ समय में बनके तैयार हो रहे हैं और बहुत कुछ है जो अभी अनौंस भी नहीं किया क्योंकि पुछले कुछ दिनों में मैंने अनौंस करना बंद कर दिया है आप पिछले 15-20 दिन में मैं कुछ नहीं बोल रहा हूं क्योंकि आप मैंने सोच लिए हैं लाते जाओ देते जाओ लाते जाओ देते जाओ लाते जाओ देते जाओ लाते जाओ देते जाओ देते जाओ आपकी अच्छाईयों को पर्मोशन की ज़रूरत नहीं है we are going to change the game we are going to change the market लेकिन आपको पत्री बेचाने पड़ेगी business की रिल को दोड़ाने के लिए आपको अपने mindset को उत्ना strong करना पड़ेगा जीते अपको तैयारी करने पड़ेगी आपको अपने organization के उपर अपने business के उपर अपने business plan के उपर अपने प्रड़क्त जो पर उस लेकर आना पड़ेगा कि जो आदमी आपको नेगेटिव करने है आप उसे पॉजिटिव करके अपने बिजनस में प्लग इन कर लेगा क्योंकि ग्रहाक आपका है मित को प्रुत के सामने रखना पड़े भरम कभी नहीं टिकेगा जब वो टीवी की एड देके आप बोलेंगे ना देखो टीवी पे आड आते हैं कल ग्रहाक अमारा प्रड़क्त मांगेगा तब आप क्या करों कि लोग अबर साथ जुड़ना चाहेंगे आप क्या करों और वी आरे तो चैस्ट अग्ले साल बंडिशनल मार्केट का एक बड़ा हिसा डिर्ट सेलिंग मार्केट का हिस्टा हो जाएगा और जिज दन हैसा हो गया ले बिल बिल बास्ट प्लेर चीड था और हमारे लीडर्स को देखा है मैं आपके काम करने के तरीकों को देखा मैं और मैं जानता हूँ हर नेगटिविटी को पॉजिटिविटी में कनवार्ट करना आता है आपको मैं जानता हूँ हर जूट का जवाब सच से देना जानते हर भरम को तोड़ते आएं आप साड़े चाल साल में हजारों भरम पहलाए गए है और बार उन भरमों को तोड़के आपने एक नया आयाम स्थापिक एक बार फिर से तैयार हो जाएं इंडस्ट्री बदलेंगे हम लोग इंडस्ट्री को काम करने वाले नोगों के लिए काम करना असान होगा उनकी सोचल क्षाल एक्सेटेंस बनेगी यही विजन है और यह तब होता है जब आपकी प्रटक की साही होती है पैंक्य रख ऑपर較ूटिंग करनने के लिए परगिए दमनेंगा आपको कमाने के लिए कुछ खरीदना ही पड़ेगा यूनिन नॉट टॉबाइए यह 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 भरोसा दिलाता है हमें अपने प्रड़क पे भरोसा नहीं होता तो कंडिशन से या पैकेज होता है दोने ही चीज़े नहीं है ना पैकेज है ना कंडिशन है ना फास्ट पर लिए वो दो बार आएगा और यही इंटेंशन हमारी रहती है स्पाइस ऐसे समय में सबसे इंपोर्टेंट प्रड़क्त और उसके उपर और और वह भी आफर में क्या आई त्वी जो इस समय का सबसे बहतरीं प्रड़क्त सबसे ज्यादा बिकने वाला प्रड़क्त क्यों क क्योंकि हम चाते हैं घरों में पहुंचे इमिनेटी बुस्टर पहुंचे अच्छी लोंग पहुंचे अच्छी काली मिर्च पहुंचे अच्छी हल्दी पहुंचे अच्छा आइटी जह इंफ्लमेशन इमिनेटी पे इंफेक्शन पे कीनों पे काम करने वाला प्रड़क्त इस इसावर विन की यह हमारे लीडर की विन है we will fight against any situation and we will fight together and we will change the market it's high time घर परो मास्क लगाओ सनिटाइजर लगाओ हाथ हो जो भी अपकी इमिनिटी को बढ़ाने वाली चीज़े उन चीजों का प्रियोग करो चाहे वो इंटर्टेन्मेंट हो तो पॉजिटिव टीव देखना है पॉजिटिव चैनल से तो अच्छी लाख्र लाख्र शॉष्वा कमेडी मुवी देखो जेम्स देखो जिससे आपकी इमिनिटी बुस्ट हो आप आपमें इंपी इंपी जिससे आप रह सकते खुश जिससे रह सकते हैं, क्योंकि खुश रहना भी आपकी immunity को boost करता है, जितने आप stress रहेंगे, जितने आप घबराए हुए, डरे हुए रहेंगे, उतनी आपकी immunity down हो जाएगे, चाए वो KSM 66 का हानी है, चाए वो ginsing हानी है, सुगर को cut कर दो, salt को कम कर दो, मैदे को कम कर सुगर की जगे हानी को यूज करना सकते हैं, क्योंकि सुगर, salt और मैदा immunity को कमजोर करता है, इसकी जगे अच्छे spices को, अच्छे immunity के products को, जहां से मिलते हैं, अच्छे products यूज करो, अपनी immunity को boost करो, अपने business को boost करो, और एक चीज़ हमेशा रखना, negative to positive journey करनी है, positive to negative करनी है, यह हम तै करेंगे, यह आप तै करेंगे, और दोनों के impact आपके सामने है, let's change the market, let's change the mindset, अपने दिमाग को उपना strong बना लेना है, कि जो हमें negative करने आएगा, उसे positive करके अपने system में, और जिस दिन आपने करना शुरू कर दिया, आपकी कामिया भी को कोई देंग लविए, लविए.